Scientific writing हर एक शख्स के लिए बहुत ज़रूरी है, ख़ासतौर पे उसके लिए जो इस वक्त बैचलर्स का थीसिस लिख रहे हैं, मास्टर्स का थीसिस लिख रहे हैं, या मास्टर के बाद phd का थीसिस लिख रहे हैं, या वो मास्टर और phd की रिसर्च को पब्लिश करना चाहते हैं, या वो कोई स्कॉलरशिप ढूंढ रहे हैं। तो ये वो लोग हैं जिनके लिए scientific writing यानी science को लिखना बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से ये छः माह का कोर्स हम जो लेके आए हैं, जिसमें ऑलरेडी काफ़ी लोगों ने Register करवा दिया हुआ है, उसका आज पहला दिन है और हम छः माह लगातार scientific writing के ऊपर बात करेंगे और प्रॉपर वे में पूरे के पूरी scientific writing को सीखने वाले हैं। पूरे के पूरी से मुराद ये है कि मैं आपको narrative review, systematic review plus research publication, इन तीन चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ विद इन दीज सिक्स मंथ्स। और ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। आज scientific writing के इस वर्कशॉप का पहला दिन है। इस वर्कशॉप को हमने नाम दिया है six months of scientific writing mentorship program. मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और इंशाल्लाह इन छः माह के अंदर आपको scientific writing में मैं ट्रेन करने वाला हूँ। मुझे पता है कि आप में से काफ़ी लोग ये भी सोचते होंगे कि यार scientific writing मेरे से तो नहीं होगी, मुझे ना तो अभी तक मेरे सुपरवाइज़र साहब ने बताया है, ना मैंने किसी टीचर से सीखा है और मुझे लगता है कि ये बहुत मुश्किल काम है। तो बिल्कुल आप गलत हैं। रीज़न ये है कि माँ के पेट में से कोई भी सीख के नहीं आता। तो अगर आप सीखना चाहते हैं ना, आपको सिर्फ और सिर्फ एक गाइडलाइन चाहिए जिसके थ्रू आप बेहतरीन तरीके से scientific writing कर सकते हैं। आज इस पहले दिन के अंदर मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ जो हमारे छः माह लगातार जो हैं हमारे यूज़ में आएंगी। तो इन चीज़ों को साथ साथ नोट भी करते जाएं और बिलीव मी, जो लोग ये छः माह का कोर्स करने वाले हैं उनके लिए ये कोर्स बहुत ही शानदार किस्म का होने वाला है। रजिस्ट्रेशन के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस लिंक पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद let me know in the comment section कि आपने रजिस्ट्रेशन करवा ली है कि नहीं करवाई। इस कोर्स के पहले दस दिन का कंटेंट टोटली फ्री होने वाला है और दस दिन के बाद हम ये सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए ओपन करेंगे जो पेड कस्टमर्स होंगे। Reason to do that is कि हमारे पास scientific writing को सीखने के लिए एक प्रोजेक्ट वाइज हमें चलना पड़ता है और हर किसी का फील्ड डिफरेंट होता है और हर किसी को वन टू वन Mentorship की ज़रूरत होती है। इसी वजह से जो हमारे पेड लोग होंगे उन लोगों के लिए हम वन टू वन मेंटरशिप्स का आगाज़ करेंगे और सैटरडे और संडे को हमारी क्लासेस हुआ करेंगी, मोस्ट प्रोबेबली अराउंड बारह से तीन बजे pakistan टाइम दोपहर को। और ये टाइम चेंज भी हो सकता है, लेकिन ये उनको बताया जाएगा जो इस कोर्स के लिए Register करवाते हैं। अगर आप इस कोर्स में नए हैं और आप Register नहीं करवाना चाहते तो पहले दस दिन के लेक्चर सुन लें, फ्री में है सब कुछ, और उसके बाद Register करवा लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में अगेन दिया हुआ है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि scientific writing मुझे फ्री में सीखनी है, भाई मैंने एक रुपया नहीं देना, तो you are more than welcome as well. क्यों? क्योंकि मैंने जितने भी Free Courses scientific writing के करवाए हैं, जितने भी वर्कशॉप्स करवाई हैं, उनके लिंक मैंने पिन्ड कमेंट के अंदर भी दे दिए हुए हैं और ऊपर टॉप पे भी आपको नजर आ जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में जो मैंने लिंक्स दिए हुए हैं वहां पे जाके फ्री के कोर्सेज भी कर सकते हैं, इवन विद certificate. ये सामने जो स्क्रीनशॉट आपके आ रहा है, इस कोर्स को अगर आप करते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो ये एक वर्कशॉप हमने करवाई थी जिसका पूरे का पूरा कंटेंट आपको फ्री में अवेलेबल है। इवन दो जब आप इसको कंप्लीट करेंगे आपको हमारी तरफ से एक certificate भी मिलने वाला है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो इस कोर्स में इनरोल्ड स्टूडेंट्स के लिए बहुत जरूरी होने वाली हैं। सबसे पहली चीज, आपके पास एक नई नवेली, जो आप समझ रहे हैं वो नहीं बल्कि एक नोटबुक होनी चाहिए।
वो नोटबुक आपने नई परचेज करनी है और उसके कम अज़ कम 100 से 200 तक पेजेस होने चाहिए। Reason behind that, I am going to ask you to write each and every step on that specific notebook. ज़ाहिर बात है छः माह आपने मेरे साथ चलना है तो वो नोटबुक आपके लिए बहुत ज़रूरी है। नोटबुक का मतलब एक कॉपी जिसके ऊपर आप लिख सकें। तो कॉपी जो है उसके साथ दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपने कम से कम तीन किस्म के कलर मार्कर्स लेके आने हैं। पहला ब्लैक, दूसरा ब्लू और तीसरा किसी भी कलर का हो सकता है। तीन किस्म के कलर मार्कर्स लाने के बाद आपने दो किस्म के डिफरेंट पेन्स लेके आने हैं, black and blue. Reason behind that is हम ये जो कलर्स हैं इनको यूज़ करेंगे आपके टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए, और जब भी एआई की बात आएगी हम डिफरेंट किस्म का कलर यूज़ करेंगे, और जब भी हमने कोई नोट्स लॉन्गर लिखने होंगे और बुलेट पॉइंट्स बनाने होंगे then we will use different kind of pens. और इसके साथ साथ आपसे रिक्वेस्ट ये भी है कि आप एक या दो डिफरेंट किस्म के हाईलाइटर्स भी लेके आएँ। देखें, जब भी आप कोई चीज़ मैनेज वे से लिखते हैं ना, उसका मज़ा आप ही को नहीं बल्कि जो लोगों को आप दिखाते हैं या फ्यूचर में आप उसको यूज़ करते हैं या दोबारा पढ़ते हैं, आपको दोबारा से वो चीज़ें ईजिली समझ आएंगी और आपको ज़्यादा मज़ा भी आएगा काम करने में। और ये छः माह के दौरान इंशाल्लाह मेरा प्लान यही है कि आपको प्रॉपर वे में scientific writing की तालीम भी दी जाए और आपको डिफरेंट किस्म के टूल से भी आशना करवाया जाए। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने इस कोर्स के दौरान माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 अपने पीसीज के अंदर इंस्टॉल करना है। कैसे करना है उसके दो तरीक़ेकार हैं। पहला तो आप अपनी यूनिवर्सिटी से लाइसेंस ले सकते हैं टोटली फ्री में। दूसरा आप वेबसाइट पर सर्च करें और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 को इंस्टॉल कर लें, जिसमें Microsoft Word, Microsoft PowerPoint and Microsoft Excel plus Microsoft OneNote, ये चार सॉफ्टवेयर हम यूज़ करने वाले हैं which we are going to learn in this course. इससे अगली चीज़ ये है कि हम अब से ऑनवर्ड गूगल कैलेंडर का यूज़ करने वाले हैं। आपने क्या किया करना है, गूगल के ऊपर अगर जाएंगे तो गूगल कैलेंडर यानी कि जीमेल की आईडी के थ्रू आप एक कैलेंडर को यूज़ करेंगे जहां पे आप डेली टास्क को रखेंगे और इंशाल्लाह हम रोज़ाना के बेस पे डिसिप्लिन्ड वे में चीज़ें सीखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं आपको टास्क दिया करूंगा कि मंडे की सुबह को आपने ये करना है, ट्यूसडे की सुबह को ये, थर्सडे, फ्राइडे, वेंसडे, ये सारे दिन जितने भी होते हैं उनकी सुबह को आपने क्या करना है। फिर सैटरडे एंड संडे हम वो सारे कैलेंडर्स और आपने जो भी प्लान बनाया होगा उस पर काम करेंगे, क्योंकि scientific writing सीखना नहीं, इस पर अमल करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और ज़्यादा मुश्किल होता है। इसी वजह से बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो लिख नहीं पाते। क्यों? क्योंकि वो टाइम मैनेज नहीं कर पाते। इस वजह से हम गूगल कैलेंडर का यूज़ करने वाले हैं। इस कोर्स के लिए जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, वो है जूम। आपके पास जूम का सॉफ्टवेयर जो है वो इंस्टॉल होना चाहिए, क्योंकि हमारी ज़्यादातर मीटिंग जूम पे हुआ करेगी और जूम के सॉफ्टवेयर को यूज़ करना आपको आना चाहिए। इसके साथ साथ जब आप जूम का सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे होंगे तो आपके पास एक गुड क्वालिटी हेडफोन होना ज़रूरी है ताकि आप हमारी मीटिंग्स के दौरान कम्युनिकेट कर पाएँ। आपको पता होना चाहिए कि जब भी मीटिंग स्टार्ट होनी है आपने जूम के माइक को ऑफ रखना है, वीडियो को ऑन रखना है, ठीक है। तो इसका मतलब है camera plus a good headphone is much needed for this course. देखें, ये सारा के सारा कोर्स ऑनलाइन है, इसमें हम पर्सनली जाके घरों में तो नहीं ना किसी को बताने वाले, तो ऑनलाइन वे के अंदर अगर हम बहुत ही अच्छे तरीके से अमल करेंगे चीज़ों पे और एक कम्युनिकेटिव वे में लेके चलेंगे तो ये कोर्स और भी आसान हो जाएगा। क्या ख्याल है? और जो लोग इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं उन्हें जूम इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। जो जब ये कोर्स खत्म हो गया then you don't need to do that.
एंड दोज पीपल जो हमारे साथ जूम की मीटिंग में नहीं आएंगे, जो नॉन पेड कस्टमर्स हैं, उनके लिए भी जूम इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहले दस दिन का आगाज़ आज हो चुका है, आज पहला दिन है, जैसे कि मैंने स्टार्ट में भी बताया था। तो आज से आपको जो भी काम बताया जाए, जो भी काम सिखाया जाए, प्लीज़ उसको रेप्लिकेट करें, रिप्रोड्यूस करें, ताकि आप उसको सीखते जाएं। पहला काम आज के दिन का जो मैंने बताया, different softwares, different tools install करना और बाकी चीज़ें आपको बताई हैं। ऑन दी अदर साइड हम जितना कुछ भी हर लेक्चर में सीखेंगे उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। और हमारे रूल्स थोड़े से सख्त होते हैं, ख़ासतौर पे पेड स्टूडेंट्स के लिए, कि उन्हें जो काम कहा जाता है they have to do it, otherwise आपको पता है this all will be in vain, अंग्रेजी में बोला जाता है, या आप कहेंगे कि आपकी मेहनत रायगा जाएगी। तो जनाब अली, ये था डे वन। अब डे टू के अंदर मैं आपको scientific writing की डेफिनेशन से स्टार्ट करवाने वाला हूँ और बहुत ज़्यादा चीज़ों को हम और भी इलेबोरेटिव वे में सीखने वाले हैं। Like this video, share this video with others, subscribe our channel and see you in the next one. अल्लाह हाफिज़।